नमस्कार मित्रों, हस्तरेखा शास्त्र यानी कि सामुद्रिक शास्त्र में हाथ पर जो चिन्ह मैं आपको बताने वाला हूं, ये चिन्ह यदि पाया जाता है तो ये अकाल मृत्यु का सूचक होता है। जी हां, इससे व्यक्ति के जीवन का संशय बना रहता है। तो आइए जानते हैं कौन सा है ये चिन्ह। मित्रों, इस चिन्ह के यानी कि मैं बात कर रहा हूं आज hatheli पर पाए जाने वाला ये चिन्ह, ये चिन्ह कौन सा है? ये है क्रॉस। क्रॉस दोस्तों कहीं भी hatheli पर किसी भी स्थान पर यदि पाया जाए तो ये क्रॉस जो है व्यक्ति की hatheli पर होने से उसके लिए काफी सारी परेशानियां दे सकता है और अकाल मृत्यु का सूचक इसे कहा जाता है। वो किस प्रकार से? क्योंकि दोस्तों यदि ये क्रॉस का निशान किसी व्यक्ति के लाइफ लाइन यानी जीवन रेखा पर, ये जीवन रेखा होती है, इस रेखा पर यदि कहीं पर भी यदि क्रॉस का निशान हो किसी जगह पर भी, तो ये उस व्यक्ति के जीवन में उस उम्र में जो है अकाल मृत्यु का सूचक होता है। क्रॉस का चिन्ह जीवन रेखा पर यदि हो, जैसे कि ये जीवन रेखा है और यहां से लेकर के और इसको यहां तक बराबर में बांट दिया जाए सौ वर्ष के लिए, तो जैसे कि यहां से और यहां पर यदि हो तो ये पच्चीस वर्ष की उम्र में यदि यहां पर क्रॉस हो तो पच्चीस वर्ष की उम्र में ये उस व्यक्ति को अकाल मृत्यु का सूचक देता है, मृत्यु तुल्य व्याधि प्रदान कर देता है। यदि जीवन रेखा के ऊपर जहां पर भी यदि क्रॉस साफ साफ क्रॉस का निशान दिखाई दे तो वो उस उम्र में उस व्यक्ति के लिए अकाल मृत्यु को उत्पन्न करता है। इसीलिए ये मृत्यु तुल्य व्याधि जरूर देता है। दोस्तों, जीवन रेखा जहां पर भी यदि टूटी हुई हो, कई लोगों की जीवन रेखा यहां से चलती है, बीच में टूट जाती है या फिर कट जाती है, या यहां से बहुत सारे भाग निकलना शुरू हो जाते हैं, या फिर ये जीवन रेखा चलते हुए कहीं पर समाप्त हो जाती है। जहां पर समाप्त हो, जहां पर कटी हो, जहां पर टूटी हो, जहां पर फटी हो, वहां पर उस उम्र में ऐसे व्यक्तियों के जीवन में मृत्यु तुल्य व्याधि का संकट उत्पन्न होता है। मृत्यु तुल्य या मृत्यु का संकेत होता है, या फिर मृत्यु के समान ऐसा भयानक कष्ट स्वास्थ्य के मामले में देखना पड़ता है। इसलिए जिनकी जीवन रेखा पर क्रॉस का निशान हो, टूटी हो, फूटी हो, कटी हो या वहां कहीं पर जाकर के बीच में समाप्त हो गई हो, तो ऐसे स्थिति में ऐसे व्यक्तियों को स्वास्थ्य यानी कि स्वास्थ्य में उथल पुथल, बदलाव, उतार चढ़ाव हमेशा देखने पड़ते हैं या फिर मृत्यु तुल्य व्याधि भी उत्पन्न हो सकती है।
This is preview.
मित्रों, यदि चंद्र पर्वत पर यदि ये क्रॉस का निशान हो तो ऐसे व्यक्तियों के लिए जल से बहुत ज्यादा खतरा होता है। ऐसे व्यक्तियों को जल से सावधान रहना चाहिए, चाहे वो नदी हो, तालाब हो, समुद्र हो या कोई ऐसा स्थान हो जहां पर जल है, तो उस जल से ऐसे व्यक्तियों को मृत्यु तुल्य व्याधि या अकाल मृत्यु के संकेत ये क्रॉस देता है। जिनके चंद्र पर्वत पर, ये चंद्र पर्वत है, चंद्र पर्वत पर यदि क्रॉस का निशान यदि जिनके उंगली में हो, उन्हें जल से सदा सर्वदा दूर और बचना चाहिए। शनि पर्वत पर यदि ये क्रॉस का निशान हो, ये उंगली है और ये शनि पर्वत है, इस पर्वत पर यदि क्रॉस का निशान यदि किसी व्यक्ति के हो तो दोस्तों उन्हें, ऐसे व्यक्तियों को अक्सर चोटें लगती रहती हैं।
This is preview.
शरीर में कोई एक्सीडेंटल के थ्रू हो या किसी भी प्रकार से बहुत सारी चोटें आती रहती हैं और चोट लगने के कारण या किसी प्रकार से एक्सीडेंटल केसेस में ऐसे व्यक्तियों को हानि पहुंच सकती है।
To access this track for your private or media project, please visit w w w dot m i k s s t dot com.
अकाल मृत्यु का सूचक है ये cross Shani पर्वत पर। मित्रों, मंगल पर्वत पर यदि ये Cross का निशान हो, है ना, ये सूर्य पर्वत कहा जाता है और बीच में ये जो तिकोना है इसे मंगल पर्वत कहा जाता है, यही राहु का भी होता है। तो ये जो मंगल पर्वत है, ये वाला क्षेत्र जो है, इस मंगल पर्वत पर यदि क्रॉस का निशान हो
This is preview.
तो क्रॉस के निशान होने से ऐसे व्यक्ति जो है अपने जीवन में आत्मदाह के कारण, आत्महत्या के कारण मंगल पर्वत पर क्रॉस का निशान सूचना या संकेत करता है आत्महत्या की तरफ, आत्मदाह की तरफ। ऐसे व्यक्तियों के जीवन में आशंका होती है कि ये मृत्युदाह या आत्महत्या के संकेत बना देता है। दोस्तों, ऐसे व्यक्तियों को मंगल के कुप्रभाव से, उस क्रॉस से जेल तक जाने की भी नौबत पड़ सकती है और अग्नि, चोर, प्रताड़ना या आत्मदाह के कारण ऐसे व्यक्तियों को अकाल मृत्यु का
This is preview.
संकेत, अकाल मृत्यु का प्रभाव भी ऐसे व्यक्तियों के ऊपर देखा जा सकता है। दोस्तों, यदि शुक्र पर्वत शुक्र पर्वत पर यदि क्रॉस का निशान हो तो ऐसे व्यक्ति अक्सर प्रेम में या प्रेम संबंध में आकर के किसी भी प्रकार से अपनी शारीरिक हानि कर सकते हैं या किसी के द्वारा प्रेम संबंध में यौन संबंध के कारण यहां क्रॉस संकेत करता है कि ऐसे व्यक्तियों को आ, अकाल मृत्यु का प्रभाव देखने को मिल सकता है। और मृत्युतुल्य व्याधि का भी सूचक यहां पर यह क्रॉस शुक्र पर्वत पर दिखाई देता है। तो दोस्तों, यात्रा रेखा यहां से निकलती है, यहां यात्रा रेखा चलती है, तो यहां यात्रा रेखा आप कई लोगों के होती है, तो जिनके यात्रा रेखा स्पष्ट रूप से चंद्र पर्वत पर होती हुई जाती है, तो ये यात्रा रेखा पर यदि क्रॉस यदि हो तो क्रॉस होने का प्रभाव यहां पर यात्रा में किसी प्रकार से दुर्घटनाग्रस्त होकर के अकाल मृत्यु का भी संकेत ये क्रॉस करता है। तो क्रॉस दोस्तों कहीं पर भी शुभ नहीं माना जाता। क्रॉस का मतलब है कि जिस स्थान पर भी होगा उस स्थान, उस ग्रह से संबंधित कोई ना कोई कष्ट अकाल मृत्यु का को देने वाला ये क्रॉस होता है। अधिक जानकारी के लिए अपने कुंडली एनालिसिस प्रेडिक्शन करवाने के लिए या पाल्मिस्ट्री हैंड रीडिंग करवाने के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके अपॉइंटमेंट अपने लिए बुक कर सकते हैं।